हेलो गाइस, कैसे हो यार आप सब। आज मैं आपके लिए यहाँ पर बताने वाला हूँ आपको कैसे आप अपने MIUI 12 20.8.6 वर्जन को यहाँ पर अपडेट करोगे MIUI 12 20.8.13 के अंदर। यहाँ पर माई डिवाइस में अगर मैं आपको लेके चलता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं MIUI 12 का यहाँ पर वर्जन है 20.8.6 वर्जन, जिसको हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। इसके अंदर यार काफ़ी सारे बग्स थे। यहाँ पर बैटरी बैकअप भी बहुत ही ज़्यादा बेकार था, यानी कि आपको यहाँ पर पर्फ प्लस कर्नल को यहाँ पर इंस्टॉल करना पड़ा। यहाँ पर गाइज मैं आपको अपडेट करके दिखाने वाला हूँ कैसे आप यहाँ पर अपडेट करेंगे अपने MIUI 12 को, और साथ में हम यहाँ पर इसका quick review भी करेंगे। MIUI 12 20.8.13 के अंदर आपको क्या नया देखने को मिलता है। तो गाइज वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लेट्स इंट्रोड्यूस माई सेल्फ. मेरा नाम है अमन धीमान, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel your familiar support. Guys ऐसी इंटरेस्टिंग और टेक वीडियोस हमारे चैनल पर आती ही रहती हैं, तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देखने को मिलेगा, उस पर क्लिक करो, साथ में लगे बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर दो ताकि कोई भी वीडियो आप मिस ना कर पाओ और सबसे पहला नोटिफिकेशन आपके पास चला जाए। तो गाइज यहाँ पर हम अपडेट करने वाले हैं अपने MIUI 12 को। यहाँ पर आपने डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर लेना है MIUI 12 का लेटेस्ट रोम 20.8.13 वर्जन हम यहाँ पर यूज करते हैं। देखते हैं इसके अंदर क्या-क्या आपको अपग्रेड देखने को मिला है। दोस्तों इस लाइव वॉलपेपर का जो वीडियो है वो आज दिन में लाइव हो चुका है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर से आप उस वीडियो को वॉच कर लीजिएगा। कैसे आपको इसे अपने डिवाइस के अंदर इंस्टॉल करना होता है उसका पूरा प्रोसेस मैंने आपको बताया है। किसी भी डिवाइस में वर्क करेगा, ज़रूर से जाकर उस वीडियो को वॉच कर लीजिएगा। तो गाइज यहाँ पर हमें सबसे पहले चले जाना होगा अपने शार्प रिकवरी के अंदर। पावर की को मैंने प्रेस एंड होल्ड किया, रिबूट पर क्लिक किया, यहाँ पर मेरे सामने आ गया रिकवरी मोड का ऑप्शन, यहाँ पर मैंने इस पर क्लिक कर दिया। तो गाइज शार्प रिकवरी के अंदर अब आ चुके हैं। दोस्तों ये जो रोम हम अपडेट करने वाले हैं, अगर आपको इसके अंदर कुछ इश्यूज देखने को मिलते हैं तो उसके लिए अगर आप वापस से जाना चाहें अपने करंट रोम पर, आप कोई भी वर्जन यूज कर रहे हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपको केवल यहाँ पर बैकअप पर चले जाना है। आपको यहाँ पर सारी चीज़ों को टिक करना रहेगा, वन बाय वन आप इन सभी को सिलेक्ट कर लो और यहाँ से नीचे आप क्लिक कर दो। उसके बाद आपका जो करंट रोम है उसका बैकअप आपके इंटरनल स्टोरेज में बन के तैयार हो जाएगा और वो जो बैकअप है वो आपको देखने को मिलेगा कुछ रिस्टोर वाले फोल्डर में। यहाँ पर आप सिंगल टैप से अपने जो अभी का आपका जो करंट रोम है उसके ऊपर स्विच कर सकते हो ईजिली। उसके बाद गाइज यहाँ पर अगर आप सिंपल अपडेट करना चाहते हैं तो आपको जाना होगा फ्लैश के अंदर। गाइज यहाँ पर जो आपका बैटरी परसेंटेज है वो 60% के आसपास होना चाहिए, उससे ज़्यादा होगा अच्छी बात है। तो गाइज यहाँ पर आपको फ्लैश में आ जाना है। उसके बाद आपने जहाँ पर भी रोम रखा हुआ है अपना, आपको उस पर क्लिक करना है। MIUI 12 20.8.13 version, यहाँ पर आपको कोई भी ऑप्शन सिलेक्ट नहीं होना चाहिए। यहाँ पर नीचे आपको सिलेक्ट वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर कंफर्म फ्लैश पर क्लिक कर देना है। आपका यहाँ पर जो रोम है वो फ्लैश होना शुरू हो जाएगा। आपको यहाँ पर कुछ वेट करना होगा। तो गाइज यहाँ पर जो हमारा जिप फाइल है वो फ्लैश हो चुका है। ज़्यादा से ज़्यादा आपको यहाँ पर एक से डेढ़ मिनट लगा होगा। यहाँ पर आपने नीचे वाले बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर रिबूट पर क्लिक करेंगे। करंट स्लॉट जो भी होगा आपका उसी को सिलेक्ट रहने दीजिए। उसके बाद आपको रिबूट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको अब थोड़ा सा और टाइम लगेगा और आपका डिवाइस यहाँ पर बूट हो जाएगा। तो गाइज फोन हो चुका है यहाँ पर हमारा बिल्कुल सेट। दोस्तों मैंने यहाँ पर MIUI 12 20.8.13 वर्जन को किया यहाँ पर clean flash, system, Dalvik, data और वेंडर को वाइप कर दिया, इंटरनल स्टोरेज को छोड़ दिया, बाकी यहाँ पर वाइप किया। उसके बाद मेरा यहाँ से पूरा जो है रोम बिल्कुल क्लीन मेरे को यहाँ पर मिला है। यहाँ पर मैं आता हूँ, इंग्लिश सिलेक्ट करता हूँ, इंग्लिश। यहाँ पर आपको इंडिया का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा। नेक्स्ट करेंगे, स्किप कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आप एग्री एंड कंटिन्यू नेक्स्ट कर देंगे। तो गाइज फाइनली हमें यहाँ पर जो है सैटर्न वॉलपेपर, यहाँ पर सुपर वॉलपेपर का सपोर्ट देखने को मिल गया। वॉलपेपर्स में अगर आप जाएंगे यहाँ पर आपको एग्री करना पड़ेगा। उसके बाद आपको यहाँ पर सुपर वॉलपेपर्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। ये तीन तरह के यहाँ पर आपको सुपर वॉलपेपर देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आपको गाइज मैनुअली इंस्टॉल करना पड़ेगा। ये रेड प्लेनेट यानी कि ये जो मार्स वाला वॉलपेपर आपको देखने को मिलता था, होम वाला, अर्थ वॉलपेपर जिसको बोलते हैं, इन दोनों को आपको मैनुअली इंस्टॉल करना पड़ेगा। मैनुअली इंस्टॉल कैसे करना है उसका वीडियो आपको मिल जाएगा आई कार्ड सेक्शन में, तो जाकर आप यहाँ पर इसको सेटअप कर सकते हो। ठीक है गाइज, उसके बाद आप इन दोनों वॉलपेपर्स को भी यहाँ पर यूज कर पाओगे। तो गाइज यहाँ पर मैं एक बार ट्राई करके देखता हूँ क्या मेरा यहाँ पर जो फ़ोन है वो स्टक होता है या नहीं। तो गाइज जब हम इसके एओडी स्क्रीन पर जाते हैं तो यहाँ पर तो मेरे को अभी तक तो कोई दिक्कत देखने को नहीं मिल रही है। यहाँ पर अभी तो ये सही से वर्क कर रहा है, लेकिन तो आप यहाँ पर जल्दीबाजी में अपने एओडी स्क्रीन को यहाँ पर बार बार टैप मत करना, नहीं तो अटक भी सकता है आपका यहाँ पर लॉक स्क्रीन पर। कई बार अपडेट आने के बाद ये प्रॉब्लम हो जाती है। जैसे अभी यहाँ पर स्क्रीन एकदम ब्राइट हुई है, तो अगर मैं यहाँ पर अब इसको बटन को यहाँ पर प्रेस करूँगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है सुपर वॉलपेपर हमारा यहाँ पर स्टक हो गया है।
अभी यहाँ पर आपका सुपर वॉलपेपर स्टक हो गया है। तो गाइज ये प्रॉब्लम आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो गाइज मेरा जो डिवाइस है यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ब्राइट हो जा रहा है AOD स्क्रीन पर, यानी कि जब आप यहाँ पर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले आप यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा ब्राइट हो रहा है, यानी कि अभी यहाँ पर आपका जो डिवाइस है वो स्लीप मोड में नहीं जा रहा है। आई थिंक इसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ रही है यहाँ पर और डिवाइस यहाँ पर स्टक हो गया है अगेन। दोस्तों ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को आपको बंद करने के लिए यहाँ पर सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आने के बाद ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पर आप जाएंगे, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को आप यहाँ से ऑफ कर दीजिए, आपका AOD स्क्रीन यहाँ से ऑफ हो जाएगा। साथ में आप यहाँ पर जो शो एनिमेशंस हैं इसको भी आप यहाँ से ऑफ कर दीजिए, नन पर सेट कर दीजिए। उसके बाद गाइज यहाँ पर आएंगे आप अपने माई डिवाइस पर। माई डिवाइस में आप चले जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Xiaomi dot E U ROM twenty point eight point one three version आप यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद ऑल स्पेक्स में अगर आप यहाँ पर आएंगे, नीचे आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच लेवल देखने को मिलेगा, 1 अगस्त 2020 का देखने को मिलता है, लेटेस्ट है। और गाइज यहाँ पर जो कर्नल वर्जन आपको दिया गया है वो है परफ प्लस, यानी कि बेस्ट आपको इसके अंदर बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। तो गाइज बैटरी बैकअप के लिए आप यहाँ पर टेंशन मत लीजिएगा, परफ प्लस अब आपके इस MIUI12 के अंदर आ चुकी है, तो बैटरी बैकअप तो आपको बेस्ट देखने को मिलेगा और काफ़ी ऑप्टिमाइज भी किया होगा डेवलपर ने यहाँ पर। तो गाइज यहाँ पर आपको हल्का फुल्का लैग देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप जब इस नए वाले सुपर वॉलपेपर को अप्लाई कर लेंगे तो यहाँ पर आपको यूआई में हल्का फुल्का लैग देखने को मिल रहा है मुझे अभी, लेकिन जैसे जैसे हम इसे यूज़ करेंगे ये यहाँ पर फिक्स होता चला जाएगा। गाइज यहाँ पर आपको चले आना है सेटिंग्स के अंदर। यहाँ पर आपको अभी ये जो कंट्रोल सेंटर है यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिल रहा है, ये नोटिफिकेशन पैनल आपको MIUI 11 वाला देखने को मिल रहा है, तो इसको आपने लेके आना पड़ेगा कंट्रोल सेंटर में। यहाँ पर आप चले जाएंगे डिस्प्ले के अंदर, उसके बाद आप यहाँ पर आएंगे control centre and status bar, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, यूज़ न्यू कंट्रोल सेंटर आपने इसको इनेबल करना है, तभी आप यहाँ पर जो आपका कंट्रोल सेंटर है वो आप यहाँ पर इनेबल कर पाओगे कुछ इस तरह से। तो गाइज यहाँ पर देखते हैं जो हमें इसके अंदर सिक्योरिटी देखने को मिलता है। सिक्योरिटी में आपका जो क्लीनर ऐप है वो अभी आपको यहाँ पर जो इसका डेफिनेशन है वो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, कौन सा डेफिनेशन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो गाइज यहाँ पर आपका जो क्लीन मास्टर है वो अभी भी यहाँ पर अपडेट नहीं किया गया है, अभी भी आपको यहाँ पर डेफिनेशंस में क्लीन मास्टर ही देखने को मिलता है। हालांकि जो अभी इंडियन वर्जन MIUI12 है उसके अंदर यहाँ से अपडेट आ चुका था, लेकिन MIUI के अंदर आपको क्लीन मास्टर ही देखने को मिलेगा। तो आप यहाँ पर जो सिक्योरिटी एप्लीकेशन है उसको कोई भी यहाँ पर आप परमिशन मत अलो कीजिएगा। तो गाइस क्लीनर का ये जो आपको यहाँ पर अपडेट ऑटोमेटिकली देखने को मिलता है इसको आपने ऑफ कर देना है। नीचे आपको सिक्योरिटी स्कैन देखने को मिलेगा, इसको भी आप ऑटो अपडेट को ऑफ कर दीजिए। उसके बाद आप यहाँ पर इसको यूज़ कर पाएंगे, लेकिन आप यहाँ पर किसी भी परमिशन को अलो मत कीजिएगा।
उसके बाद गाइज यहाँ पर आपको जो MIUI12 का लेटेस्ट कैमरा एप्लीकेशन देखने को मिलता है वो यहाँ पर आप चेक कर लीजिए थोड़ा। यहाँ पर आपने अलाउ करना है, उसके बाद आप यहाँ पर अलाउ करेंगे, यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का आइकन देखने को मिलेगा, इसको ओके कर दीजिए। गाइज यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड में अगर आप जा रहे थे तो यहाँ पर आपको जैसे ही आप यहाँ पर शटर करते थे उसके बाद आपका गैलरी ओपन नहीं होता था। अभी भी ये यहाँ पर मुझे नहीं लग रहा है फिक्स हुआ है या नहीं। आपका यहाँ पर गैलरी अब ओपन होगा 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 होगा। तो गाइज यहाँ पर आप अगर जाएंगे पोर्ट्रेट मोड के अंदर, यहाँ पर अगर मैं आपको एक पोर्ट्रेट यहाँ पर क्लिक करके दिखाता हूँ तो गाइज बैकग्राउंड में कुछ इस तरह का इफेक्ट आपको देखने को मिल रहा है। डिस्प्ले पर मैं आपको इस फोटो को जूम करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आपका जो पोर्ट्रेट मोड है यहाँ पर वर्किंग है। यहाँ पर जो आपको आ, इसका जो वाटर मार्क है वो मैं आपको एक बार चेक करके दिखा देता हूँ, वाटर मार्क वाला इशू अभी भी है या नहीं यहाँ पर। तो गाइज यहाँ पर सेटिंग में आप चले जाइए और वाटर मार्क आपका ऑफ है, डिवाइस वाटर मार्क आप ऑन कर दीजिए। तो गाइज वाटर मार्क आपका यहाँ पर mi a3 अब यहाँ पर आपका फिक्स हो चुका है। यहाँ पर मी थ्री ए आ रहा था पहले, तो अब यहाँ पर ये चीज़ भी फिक्स हो चुकी है। गाइज यहाँ पर आपको एक बग देखने को मिल रहा था, गूगल पे और पेटीएम को यूज़ कर रहे थे तो आपका यहाँ पर वर्किंग नहीं हो रहा था। यहाँ पर इंसर्ट सिम कार्ड दिखा रहा था, यहाँ पर एक बग देखने को मिल रहा था। तो गाइज देखते हैं वो यहाँ पर फिक्स हुआ है या नहीं। तो गाइज देखते हैं यहाँ पर गूगल पे हमारा वर्क करता है या नहीं। तो गाइज यहाँ पर insert SIM card to register, यहाँ पर अभी भी यही बग देखने को मिल रहा है गूगल पे के अंदर। तो गाइज इस रोम के अंदर भी आप यहाँ पर बैंकिंग ऐप्स को यूज़ नहीं कर पाएंगे, यहाँ पर आपका फिक्स नहीं हुआ है। इंसर्ट कार्ड यहाँ पर आपको प्रॉब्लम देखने में मिल रहा है। तो गाइज यही यहाँ पर इश्यूज देखने को मिल रहे हैं, no SIM card found in phone. आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा नेटवर्क भी अवेलेबल है, सभी सिम्स यहाँ पर अवेलेबल है, लेकिन यहाँ पर जो मेरे को इशू देखने में मिल रहा है वो यही है, no SIM card found in phone. Saturn वाले वॉलपेपर को जब आप यहाँ पर यूज़ कर रहे थे तो आपका यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्टटरी लैग देखने को मिल रहा था, यानी कि आप जब भी, भी यहाँ पर स्वाइप डाउन कर रहे थे कंट्रोल सेंटर को तो आपका यहाँ पर बिल्कुल हैंग हो रहा था आपका फ़ोन। जब आप यहाँ पर सेटिंग में जा रहे थे तो आप यहाँ पर आपको स्मूथ परफॉर्मेंस देखने को मिल ही नहीं रही थी। आप यहाँ पर स्क्रॉल भी कर रहे थे तो आप देख सकते हैं मेरा जो स्क्रीन था वो काफ़ी यहाँ पर, बल्कि ऐप ओपनिंग में भी यहाँ पर आपको प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही थी। अभी आप जैसे यहाँ पर लाइव वॉलपेपर को हटाते हैं, सिंपल किसी भी वॉलपेपर को यहाँ पर सेट करते हैं, उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर जो ऐप रिस्पॉन्स है वो काफ़ी सही है और कोई भी लैग मेरे को अभी यहाँ पर देखने में नहीं मिल रहा। लेकिन गाइज स्टिल यहाँ पर जो आपका बैंकिंग ऐप्स है वो यहाँ पर वर्क नहीं कर रही हैं। आप काफ़ी हद तक यहाँ पर बग्स जो हैं फिक्स हुए हैं, जैसे कि यहाँ पर पर्फ प्लस कर्नल को यहाँ पर दिया गया है इस रोम के अंदर।
साथ में आपको यहाँ पर जो MIUI12 के अंदर लेटेस्ट कैमरा एप्लीकेशन था, इसके अंदर पोर्ट्रेट मोड के अंदर बग था, वो यहाँ से फिक्स हो चुका है। गाइज यहाँ से आपका जो गूगल पे और पेटीएम के अंदर ये जो इशू देखने को मिल रहा है सिम कार्ड नॉट इंसर्ट का, ये यार फिक्स हो जाना चाहिए था। आई होप इसके लिए आपको कोई ना कोई फिक्स जल्द ही मैं प्रोवाइड करूंगा। दोस्तों आपको यहाँ पर ये वाला जो रोम है ये आपको अपग्रेड लगा है या फिर यहाँ पर डाउनग्रेड किया गया है, नीचे आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट ज़रूर से कर देना। अगर आप यहाँ पर एक घंटे के अंदर कमेंट करेंगे तो यहाँ पर आपको हर्ट्स एंड लाइक्स हमारी तरफ से मिलेंगे। दोस्तों एक रिक्वेस्ट है यार आपसे, अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो यार वीडियो को लाइक करना मत भूला कीजिए, एक लाइक ड्रॉप ज़रूर से कर दिया कीजिए। अगर आपको वीडियोस अच्छे नहीं लगते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है, पूरा वीडियो देखिए, नीचे कमेंट में जाकर कमेंट कर दीजिए आपको क्या अच्छा नहीं लगता हमारे वीडियोस में, हम ज़रूर से इंप्रूवमेंट लेके आएंगे। तो गाइज वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अपने सभी सोशल मीडिया हैंडल्स पर, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, जहाँ पर भी आपके अकाउंट्स है यार सभी जगह हमारे इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो गाइज मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम। You guys have a great day.